Hurun India rich list twenty twenty three आ गई है। चलिए आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में सबसे अमीर भारतीय का खिताब किसने हासिल किया है और लिस्ट में कौन कौन शामिल हुए हैं। तो hurun india और थ्री सिक्सटी वन वेल्थ ने three sixty one wealth Hurun India rich list twenty twenty three जारी की है। ये भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों की बारहवीं सालाना रैंकिंग है। इस लिस्ट में गौतम अडानी की संपत्ति मुकेश अंबानी से काफी कम है, क्योंकि जनवरी के दौरान आई हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के कारण अडानी ग्रुप की नेटवर्थ में काफी गिरावट आई थी। रिपोर्ट में बताया गया है कि पिछले दशक में Reliance Industries ने एक सौ पचास बिलियन डॉलर से ज्यादा का निवेश किया, जो भारत में किसी भी दूसरे कॉरपोरेशन से ज्यादा है। इस अवधि के दौरान मुकेश अंबानी की संपत्ति दो हज़ार चौदह में एक लाख पैंसठ हजार सौ करोड़ रुपए से बढ़कर दो हज़ार तेईस में तकरीबन आठ लाख आठ हजार सात सौ करोड़ रुपए हो गई है, जो चार गुना बढ़ोतरी दिखाता है। रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी चार लाख चौहत्तर हजार आठ सौ करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ दूसरे स्थान पर खिसक गए हैं। वहीं सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ india के संस्थापक साइरस एस पूनावाला भारत के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं और इनकी संपत्ति है दो लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ करोड़ रुपए। वहीं अगले नंबर पर है शिव नादर, जो एच सी एल के मालिक हैं। शिव नादर के पास दो लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ करोड़ रुपए की संपत्ति है और ये लिस्ट में चौथे स्थान पर है। इसके बाद गोपीचंद हिंदुजा और परिवार एक लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के साथ पांचवें नंबर पर है। सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के फाउंडर और नेता दिलीप सांघवी एक लाख चौसठ हजार तीन सौ करोड़ रुपए की नेटवर्थ के साथ छठे नंबर पर है। अगर हम टॉप टेन में औरों की बात कर रहे तो एल एन मित्तल और परिवार की संपत्ति एक लाख बासठ हजार तीन सौ करोड़ रुपए है। राधा किशन दमानी एक लाख तिरालीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए, कुमार मंगलम बिरला एंड फैमिली एक लाख पच्चीस हजार छह सौ करोड़ रुपए और नीरज बजाज एंड फैमिली एक लाख बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ टॉप टेन लिस्ट में शामिल हैं। थ्री सिक्सटी वन के को फाउंडर और थ्री सिक्सटी वन वेल्थ के संयुक्त सी ई ओ यतिन शाह ने ये बताया कि अब एक हज़ार तीन सौ उन्नीस व्यक्तियों के पास एक हज़ार करोड़ रुपए या उससे ज़्यादा की संपत्ति है। उन्होंने कहा कि पिछले पाँच साल में छिहत्तर परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है। लिस्ट में कुल दो सौ उनसठ बिलियनियर हैं और इनकी संख्या पिछले साल की तुलना में अड़तीस ज्यादा है। ज़ेप्टो के फाउंडर कैवल्य वोहरा लिस्ट में सबसे कम उम्र के बिलियनियर हैं। इनकी उम्र सिर्फ बीस साल है। hurun लिस्ट के लॉन्च के बाद पहली बार इस लिस्ट में शामिल अमीरों की क्यूमुलेटिव वेल्थ बढ़कर एक सौ नौ लाख करोड़ रुपए हो गई है। ये सिंगापुर, यू ए ई और सऊदी अरब की कंबाइंड जी डी पी से ज्यादा है। लिस्ट में शामिल अमीरों की क्यूमुलेटिव वेल्थ में आठ पॉइंट पाँच परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, जबकि एवरेज वेल्थ में नौ पॉइंट तीन की कमी आई है।
रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि पिछले साल की तुलना में करीब एक हज़ार चौवन इंडिविजुअल्स की वेल्थ में बढ़ोतरी देखी गई है या फिर सेम रही है। इनमें से दो सौ अठहत्तर नए चेहरे हैं, जबकि दो सौ चौंसठ की वेल्थ में गिरावट भी देखी गई और पचपन लोग लिस्ट से बाहर हो गए हैं। इस वीडियो में इतना ही। जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो GoodReturns के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।